हेलो विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर शोभा कमल मीना, सह आचार्य, राजकीय महाविद्यालय बूंदी। विद्यार्थियों, आज का टॉपिक है super class Pisces, classification, general characters and dipnoi. सबसे पहले बात करते हैं Pisces की। यदि कोडेट्स को अपन दो समूह में बांटते हैं, Acraniata, Craniata. Craniata means vertebrates. Vertebrates को दो सुपरफाइलम में डिवाइड करते हैं, एग्नेथा एंड ग्नेथोस्टोमेटा। ग्नेथोस्टोमेटा के अंदर दो Super Class हैं, एक होती है Pisces और दूसरा होता है tetrapods. Pisces P I A C E S, ये एक लैटिन वर्ड है और Pisces का मतलब होता है फिश यानी मछलियाँ। इसको तीन क्लासों में बांटा गया है। नंबर वन कॉन्ड्रिक्थीज अर्थात कार्टिलेजेस फिशेज, जिसके अंदर उदाहरण के रूप में अपन शामिल करते हैं sharks, rays and skates. Next Osteichthyes अर्थात बोनी फिशेज जैसे कि लेबियो, हिप्पोकैम्पस एक्सेट्रा। और तीसरी क्लास है कोइनोइक्थीज। कोइनोइस यानी कि ड्वेल अर्थात दोहरी या द्वे रेस्पे डबल और इक्थीज ब्रीथिंग। इसके अंदर तीन स्पीशीज को शामिल करते हैं जैसे लेपिडोसाइरन, प्रोटोप्टेरस और नियोसिरोटोडस। अब बात करते हैं Super Class Pisces की। तो इसके कुछ सामान्य लक्षण हैं जो बात करते हैं। ये सभी एक्वेटिक होते हैं अर्थात fresh, marine and brackish water में पाई जाएगी। ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं अर्थात इनका तापक्रम बाहरी तापक्रम के अनुसार बदलता रहता है। इनका शरीर बोट शेप्ड स्ट्रीमलाइंड होता है। सिर पर mouth, paired eyes and nostril होते हैं। शरीर पर डर्मल स्केल का बना एक्सोस्केलेटन उपस्थित होता है। शरीर पर अनपेयर्ड एंड पेयर्ड फिन्स पाए जाते हैं। इंडोस्केलेटन कार्टिलेज, बोनीज का बना होता है। माउथ पर ट्रू जार्ज उपस्थित होते हैं। एलिकेन एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट होती हैं। रेस्पायरेट रेस्पिरेशन गिल्स द्वारा होता है। इनमें पाँच से सात जोड़ी गिल स्लिट्स पाई जाती हैं जो नेक्ड होते हैं, ओपरकुलम द्वारा ढके रहते हैं, कुछ में खुले रहते हैं। हार्ट टू टू चैम्बर्ड होता है। एक्सक्रीशन मीजोनेफ्रिक किडनी द्वारा होता है। एमिनोटेलिक यूरियोटेलिक होते हैं। दस जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं पाई जाती हैं। बाह्य एवं मध्य कर्ण एब्सेंट। शरीर लेटरल लाइन सिस्टम पाया जाता है। यूनिसेक्सुअल होते हैं। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल, कभी-कभी इंटरनल। अंडे बड़े आकार के होते हैं। इनमें योग की मात्रा काफ़ी होती है। इनके अंडों में एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स एब्सेंट होती हैं, अर्थात इनका परिवर्धन डायरेक्ट होता है, लार्वल अवस्थाएं अनुपस्थित होती हैं। अब बात करते हैं dipnoi की। dipnoi डियोनियन वर्ग ऑस्ट्रिक्थीज के उपवर्ग सारकोप्टेरियाई के गण dipnoi का सदस्य है। सामान्यतः लंग फिशेज कहलाती हैं। इनके नाम dipnoi अर्थात डाई यानी दो, पनोई यानी ब्रीथिंग, इसका मतलब होता है दोहरा श्वसन, क्योंकि ये गिल एवं फेफड़े दोनों के द्वारा ही श्वसन या सांस लेती है। अब बात करते हैं dipnoi के वितरण की। जीवाश्मीय डिप्नोयन संभवतः क्रोसो रेप्टिलियन शाखा की एक उपशाखा के रूप में मिड डिवोनियन पीरियड में विकसित हुई थी। पर्मियन और ट्राइसिक कल्पों में इनका सामान्य विकास हुआ तथा बाद में यह दुर्बल हो गई। प्राचीनतम रिकॉर्ड जीवाश्म यानी फॉसिल लंग फिशेज मध्य देवनी काल की डिप्टेरस है। इसी वंश के डिपियन विकास सीधा ट्राइएसिक कल्प के रूप में सेरेटाइस में हुआ, जो आज धरती से विलुप्त रूप से वितरित हैं। dipnoi रूढ़िवादी बनी रही और इसमें उस काल से आज तक बहुत कम परिवर्तन हुए, अर्थात इसको लिविंग एनिमल्स यानी फॉसिल्स एनिमल्स के रूप में जाना गया। लंग फिशेज आज के टाइम पे केवल तीन ही वंश बचे हुए हैं, जो दक्षिणी गोलार्ध के प्रत्येक महाद्वीप में एक एक है। बात करते हैं नंबर वन नियोसिरोटोडस। यह है क्वींसलैंड यानी ऑस्ट्रेलिया में बर्नेट तथा मेरी नदियों में पाई जाने वाली अकेली जाति नियोसिरोटोडस फास्टेरी यानी प्राचीनतम लंगफिश की डायरेक्ट वंशज हैं। इसकी लंबाई लगभग डेढ़ मीटर तथा वजन 45 से 50 किलो तक होता है। दूसरी है प्रोटोपटेरस। यह उष्णकटिबंधीय अफ्रीकी की नदियाँ सेनेगल, वाइट नाइल, ज़ैम्बेजी तथा टेंगानिया झील में इसकी चार जातियाँ पाई जाती हैं। इसकी लंबाई दो मीटर तक तथा वजन चालीस किलो तक हो सकता है। तीसरी जो फिशीज है वो है लेपिडोसाइरन। यह है उष्णकटिबंधीय दक्षिणी अमेरिका की अमेजन नदी व इसकी ब्रांच में अकेली पाई जाती है। अब बात करते हैं लंग फिशेज की हैबिट एंड हैबिटेट्स की, अर्थात स्वभाव व आवास। फुफ्फुस मीन अफ्रीका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया में अल्पस्थायी फ्रेश वाटर्स तथा दलदलों में वास करने वाली बड़ी व अद्भुत प्रकार की मछली है। यह संभवतः इसलिए जीवित है क्योंकि यह ऐसे आवास में रहती है जहाँ पर कोई अन्य एक्टिनोप्टेरियन इनसे सफलतापूर्वक प्रतिस्पर्धा नहीं कर सकती। ये सब अति स्थिर व बड़े जल में जीवित रह सकती हैं, जहाँ नियमित रूप से स्तर पर आकर फेफड़ों से की हवा निगल लेती है। नियोसिरोटोडस पूर्णतया गिलों द्वारा श्वसन करती हैं तथा एकल फेफड़े का प्रयोग अत्यंत विपत्ति की स्थिति में ही करती हैं। लेपिडोसायरन और प्रोटोप्टेरस में गिल्स अल्प विकसित होते हैं। अगर इनका अपने युग्मित फेफड़ों का प्रयोग करने के लिए स्तर पर आने से रोक दिया जाए, तब ये डूब कर मर ही जाएगी। सब आलसी बॉटम निवासी तथा कृमियों, क्रस्टेशियंस, मोलस्कन्स, फ्रॉग्स, स्मॉल फिशेज तथा अपनी ही जाति के सदस्यों को खाने वाली परभक्षी मांसाहारी है। जल में अपने शरीर की तरंगन गति द्वारा तैरने के अतिरिक्त यह अपने पेड़ फिन्स को टांगों की तरह प्रयोग करके तल पर भी क्रीप करती हुई पाई जाती हैं। दक्षिणी अमेरिका की लेपिडोसायरन और अफ्रीका की प्रोटोप्टेरस की जातियाँ सूखा पड़ने की स्थिति में अपने सूखे हुए आवास के तल पर कीचड़ में दबे म्यूकस कोकुन्स में ग्रीष्म निष्क्रियता द्वारा जीवित रहती है। ग्रीष्म निष्क्रियता के समय वायु आशय का फेफड़ों के रूप में निरंतर प्रयोग करती हैं। वर्षा ऋतु में कीचड़ में मुलायम पड़ने पर पुनः नॉर्मल मछली सदृश जीवन व्यतीत करने लगती हैं।
मादा द्वारा कीचड़ में बने अंडाकार गड्ढे या घोंसले में अंडे देने के पश्चात नर प्रोटोप्टेरस उनकी, उनको फर्टिलाइज कर उनकी कर्मठतापूर्वक सुरक्षा करता है। नर लेपिडोसाइरन में पेरेंटल केयर और भी सुदृढ़ पाया जाता है। इनके पेक्टोरल फिन्स नहीं, अर्थात इनके पेल्विक फिन्स में जनन काल के संवहनी गुच्छे अर्थात वेस्कुलर ट्रप्स विकसित हो जाते हैं। नर समय समय पर वायुमंडलीय हवा को निगलने के लिए घोंसले को छोड़ता है तथा उसमें श्रोणि पंख के फ्रेशली एक्रीटेड ब्लड से ऑक्सीजन अंडों व बच्चों के समीप उनके श्वसन व वृद्धि के लिए विसरित हो जाते हैं। अब बात करते हैं विशेषताएं, इनमें क्या विशिष्टता पाई जाती है। अब बात करते हैं सबसे पहले एक्सटर्नल फीचर। लंग फिशेज एक दो मीटर लंबे क्रश मीन दृश्य या ईल सदृश प्राणी है। Paired pectoral and pelvic fin जो प्राय फीट्स कहलाते हैं, मांस तथा अस्थि द्वारा निर्मित केंद्रीय अक्ष सहित सक्रिय पिंड सदृश फिलामेंटस होते हैं। डोर्सल एंड एनस तथा कोडल फिन एक लगातार सममित द्विसमपाली पूंछ में फ्यूज्ड हो जाते हैं तथा आंशिक रूप से कैल्सिफाइड फिन रेज द्वारा आलंबित होते हैं। मुख द्वारा उपास्थ या अधर होता है। दोनों ही लेटरल में स्थित गिल्स केवल एक दरार जैसे गिल रंध्र को छोड़कर प्रच्छद द्वारा ढके होते हैं। स्पाइरेकल अनुपस्थित होते हैं। गुदा मूत्र एवं जनन छिद्र तथा एक या दो उदरीय छिद्र एक छोटे मध्य और क्लोएका में स्थित होते हैं। इनके नेत्र छोटे होते हैं। लेटरलाइन सिस्टम सुविकसित होता है। विशेष रूप से ये सिर पर त्वचा पतली साइक्लोइड शल्कों से निर्मित बाह्य कंकाल द्वारा कवर्ड रहती है। इंटरनल फीचर की बात करते हैं तो लंग फिशेज का इंडोस्केलेटन अधिकतर कार्टिलेज का होता है। पृष्ठरज्जु उपस्थित वर्टिब्रेट्स आर्चेज, वर्टिब्री आर्चेज सहित स्थायी होती है, परंतु वर्टिब्री सेंट्रा का अभाव होता है। अग्र वर्टिब्री कपाल से जुड़ी होती है। प्राथमिक स्कल थोड़े ओसिफाइड तथा फंटानेल्स सहित या रहित बना रहता है। परिमैक्सिली और मैक्सिली एब्सेंट होती है तथा दांत कुतरने वाली प्लेट्सों में मॉडिफाइड हो जाते हैं। चार से छः ब्रांचियल आर्चेज होती हैं। पे, पेक्टोरल गर्डिल दर्ड कार्टिलेज से निर्मित तथा इसके प्रत्येक पार्श्व पर एक जोड़ी इन्वेस्टिंग बोन्स होती है। श्रोणि मेखला सुविकसित एवं उपास्थि होती है। इंटेस्टाइन में सर सर्कुलर वाल्व होते हैं। ग्लोटिस पर सुरक्षात्मक एपिग्लोटिस हो सकता है। आंतरिक नोस्ट्रिल एम्फीबियन के समान मुख गुहा की छत से खुले हो सकते हैं। वायु आशय उच्च वर्टिब्रेट्स के समान आंतरिक एलोवाई सहित एक या दो लंग्स के रूप में हो सकता है। गिल्स सुविकसित और सम्मानित होते हैं। हार्ट के आलिंद और निलय और सिरा कोटर्स अपूर्ण रूप से विभाजित होते हैं। आलिंद निलय और आलिंद निलय द्वार एक फाइब्रिक प्लग द्वारा भरा होता है। ट्रू वाल्व नहीं होते। वेंट्रल महाधमनी बहुत छोटी होती है। कोनस आर्टेरियोसस आंशिक रूप या पूर्ण रूप से विभाजित होती हैं। एक सर्पिल वाल्व उपस्थित होता है। इफरेंटियल ब्रांचियल वेसल के दोनों ओर पार्श्वों में एक एक पल्मोनरी धमनी निकलती है। एक पल्मोनरी शिरा आलिंद के बाईं ओर खुलती है। टेट्रापोड्स की तरह प्री केवल्स अर्थात डक्टस क्वेरी तथा एक बड़ी पोस्टीरियर वेनस केवा या पोस्टीरियर कार्डियल वेनस होती है। मध्य मस्तिष्क दृढ़ पिंडुक में लगभग अविभाजित होता है। प्रमस्तिष्क गोलार्ध यानी सेरेब्रल हेमिस्फीयर के पेलियम में तंत्रिका कोशिकाओं का एक स्तर होता है। मादा में युग्मित यानी पेयर्ड ओविडक्ट आगे की ओर सिलोम में खुलती है। नर में वासा एफरेंशिया गुर्दे के उत्सर्जी भाग में से होकर शुक्राणु को ले जाती है। इनमें निषेचन एक्सटर्नल होता है। परिवर्धन में कायांतरण अर्थात लार्वा में चूसक तथा बाह्य गिल्स विकसित हो जाते हैं। Thank you.